devon Conway नाम तो सुना ही होगा ना, तो बहुत ही इंस्पायरिंग स्टोरी है इनकी और काफ़ी ज़बरदस्त इनिंग खेली है इन्होंने। जो ये रिकॉर्ड बनाया है इसके बारे में तो बात करेंगे ही, तो इसके पीछे की भी काफ़ी बड़ी कहानी है और इन्होंने जो डेब्यू किया है उसमें भी काफ़ी बड़े रिकॉर्ड बनाए हैं। इन्होंने न्यूजीलैंड की तरफ से जो रन बनाए हैं, 200 रन बनाए हैं, वो सबसे पहले नंबर पर नहीं है। काफ़ी लोग बता रहे हैं कि न्यूजीलैंड की तरफ से जब इन्होंने डेब्यू किया है, जो उनका स्कोर है वो हाईएस्ट स्कोर है, पर ऐसा नहीं है, ये ऐसे दूसरे बैट्समैन हैं। तो पहले नंबर के कौन से हैं, वो आपके हैं सिंक्लेयर। तो 1999 में वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ 214 रन बनाए थे सिंक्लेयर ने, जो कि अब तक का न्यूजीलैंड के जो डेब्यू कर रहे हैं अपने फ़र्स्ट टेस्ट मैच का हाई स्कोर है। अब बात कर ली जाए कि इंग्लैंड की, तो भाई इंग्लैंड में इनका एक और अनोखा रिकॉर्ड, इन्होंने दादा का भी रिकॉर्ड तोड़ा है कि उनका भी कम से कम बहुत ज़्यादा स्कोर था और उसको तोड़ते हुए वो तो उन्होंने कल ही तोड़ दिया। आज ही इन्होंने एक और बड़ा रिकॉर्ड बना दिया कि 200 रन बनाने वाले अपने डेब्यू में सातवें बल्लेबाज बन गए ये। तो पहले पर कौन है वो आपको मैं बता दूं, पहले पर हैं आर ई फोस्टर। तो इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं और बहुत पुराने खिलाड़ी हैं। पर बात कर लीजिए यहाँ devon Conway की, रहने वाले साउथ अफ्रीका के हैं ये। वहाँ पे इन्होंने क्लब क्रिकेट खेली परंतु वहाँ इन्हें उतनी सक्सेस नहीं मिली। तो इन्होंने अपनी जो लास्ट होप थी क्रिकेट की उसको कायम रखा और अपना सब कुछ बेच कर आ गए न्यूजीलैंड में। और ब्लंडल से भी इनका खास रिश्ता रहा है। इन्होंने ओडीआई में, टी ट्वेंटी में और डोमेस्टिक में प्लेस किसकी ली थी, ब्लंडल की। और अब यहाँ प्लेस किसके लिए, यहाँ भी ब्लंडल के लिए। और जहाँ न्यूजीलैंड की पूरी टीम एक तरीके से स्ट्रगल कर रही थी निकोलस को छोड़ के, वहाँ आपके जो एक कॉनवे है क्या ज़बरदस्त इनिंग खेल रहे थे और इनकी इनिंग का हर कोई फ़ैन हो जाएगा एकदम, बिल्कुल किसी भी तरीके से ये डर नहीं रहे थे। तो अगर आप किसी चीज़ को शिद्दत से चाहते हैं तो सारी कायनात आपको उससे मिलाने में लग जाती हैं। तो यही चीज़ आपको समझनी चाहिए कि एक इंस्पायरिंग स्टोरी होगी इनकी कि अगर आप किसी चीज़ को चाहते हैं वो चीज़ आपको बहुत आसानी से नहीं मिलती, उसके लिए स्ट्रगल करना पड़ता है। और इन्होंने 2016-17 में न्यूजीलैंड में काउंटी खेलनी स्टार्ट की थी और दो साल के अंदर जो इन्होंने परफॉर्मेंस दिखाई है, ऐसी परफॉर्मेंस दिखाई है जिसकी तुलना बहुत कम की जा सकती है। और हर जगह टॉप स्कोर आपके कि इनको काफ़ी अवार्ड्स मिलते वहाँ पे और काफ़ी लीड भी कर रहे थे प्लेयर्स को। और वही इस इनका स्थान पहले आया कहाँ पे टी ट्वेंटी में, फिर इनको ओडीआई में जगह मिली, फिर इनको टेस्ट मिली। तो तीनों फॉर्मेट में बहुत ही ज़बरदस्त खिलाड़ी है कॉनवे। और न्यूजीलैंड की तरफ से भी काफ़ी शानदार। और जो लॉर्ड्स ग्राउंड है वहाँ पे 200 बनाना तो बहुत बड़ी बात है, वहाँ पे 200 रन नहीं बनते एक खिलाड़ी से। और इंग्लैंड की टीम को इतनी ईजिली डोमिनेट करना, जहां पूरी न्यूजीलैंड की टीम स्ट्रगल कर रही थी, जहां उनके स्टार्टिंग में विकेट भी जल्दी गिर जाते परंतु कॉनवे नहीं जाते। उनके कप्तान और जो उनके एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं लाइक रोस टेलर और विलियमसन, वो भी कुछ नहीं कर पाते। टॉम लैथम जिसके ऊपर इतनी ज़्यादा जिम्मेदारी है वो भी इतना कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं। तो उन्होंने भी इंडिया के लिए एक मैसेज भेज दिया इनडायरेक्टली कि उनके लिए तैयारी करनी पड़ेगी। अगर उनके लिए उनके प्रिपरेशन नहीं करते हैं तो इंडियन की टीम को बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। और कॉनवे का तो अब हर कोई जानता ही होगा, पूरे जब है पूरे इंटरनेशनल जो क्रिकेट वर्ल्ड है उसके अंदर बहुत सनसनी मच चुकी है कॉनवे को लेकर। क्यों हुआ ऐसा? क्योंकि अभी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप नज़दीक है और उससे पहले इन्होंने इंडिकेशन दे दिया कि अगर ये तो खेलेंगे ही खेलेंगे, आप कितने की बैट लगा सकते हो। अगर Conway world test championship final नहीं खेले तो भाई सबसे बड़ी मूर्खता कोई नहीं होगी, परंतु न्यूजीलैंड कॉनवे को ज़रूर खिलाएगा। और क्या इनिंग खेली उन्होंने, क्या जिसे बोलते हैं ब्रेवरी तरीके से। अगर आपको कॉनवे की बैटिंग अच्छी लगी तो video को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं।